Hello everyone, आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ बहुत ही सुंदर और न्यू sweater design. ये डिज़ाइन आप ladies sweater, gents sweater, baby sweater किसी में भी आप ये डिज़ाइन डाल सकती हो। और ये डिज़ाइन बनाने के लिए 5 5 प्लस करके फंदा लेना होता है। तो चलिए ये डिज़ाइन कैसे बनाते हैं बना के देखते हैं। डिज़ाइन बनाने से पहले आप सबसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ में बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मैं और जो जो वीडियो डालूँ उसको नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो चलिए डिजाइन की पहली सिलाई है, ध्यान से देखिए। तो उसके लिए देखिए मैंने इसमें 5 5 प्लस करके फंदा डाल लिया। तो डिजाइन की पहली सिलाई है और वीडियो को स्किप मत कीजिए, शुरू से लेकर एंड तक पूरा वीडियो देखिए, तब आपको ये डिजाइन अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए पहले सिलाई में आपको मैंने 2 सिलाई बना लिया, सीधे की तरफ से सीधे और उल्टा की तरफ से उल्टा। तो आपको 4 सिलाई बना लेना है, उसके बाद आपको डिजाइन डालना है। तो देखिए पहले मैं 4 सिलाई बना लूंगी। ये सीधा साइड है और इसी कलर से ही मैं बनाऊंगी। सीधा साइड से पूरा सिलाई सीधा सीधा बना लूंगी। डिजाइन की पहली सिलाई आपको इसी तरह से बुनना है और आपको जितना फंदा लेना है फ्रेंड्स 5 5 प्लस करके आप ले लीजिए। पूरा सिलाई सीधा सीधा बना लेना है। पहली सिलाई हमारे कंप्लीट हो गया, रो 1 पूरा सिलाई में सीधा बीना। अब रॉन्ग साइड रो 2 है, इसको भी पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बना लेना है। ये उल्टा साइड है, पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बना लेना है। रो 2 इसी तरह से बुनना है। रो 2 उल्टा साइड कंप्लीट हो गया। अब रो 3 सीधा साइड। तो आपको पहले मैंने बोला था 4 सिलाई बनाना है, तो देखिए रो 3 भी ऐसे ही बनेगा, सीधे साइड से पूरा सिलाई सीधा सीधा बुनना है। 3 रो हमारे कंप्लीट हो गया। अब रो 4 उल्टा साइड है, पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बुनना है।
तो देखिए मैंने इसमें 25 फंदा लिया और दो साइड में 2 एक्स्ट्रा फंदा लिया, तो टोटल हमारे 26 फंदा मैंने लिया। 5 5 प्लस करके लेना होता है फंदा। पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बनाना है पीछे से। फोर्थ रो हमारे उल्टा साइड कंप्लीट हो गया। अब देखिए हमारी सीधा साइड है, तो ध्यान से देखिएगा। अब हमारे इसमें डिजाइन डलेगा। तो ये पहला फंदा है, स्टिच वाला फंदा है। एक फंदा मैं बीन लूंगी। देखिए एक फंदा बीन लिया। अब यहाँ से हमारे डिजाइन शुरू होता है, तो ध्यान से देखिएगा। तो ये फंदा देखिए 1 2 3 4, ये 5, ये 5 फंदे में हमारे अब डिजाइन बनेगा। तो ध्यान से देखिए ये जो पांचवा फंदा है इसका साइड में से देखिए, इसका बीच में से नहीं लेना। अब ये ध्यान से देखिए, इसके बीच में ये जो फंदा आ रहा है इसके बीच में नहीं लेना, इसका साइड में लेना है। तो 1 2 3 4 5, ये 5 फंदा आ गया। 5 फंदा के साइड में देखिए, 5 फंदा के साइड में हमारे अब धागा इसमें गिन के आप ले लीजिए। देखिए ये देखिए हमें दिख रहा है 1 2 3 4 5, ये वाला होल जो है इसको काउंट करके लेना है। 1 2 3 4 5, ये 5 फंदे नीचे तक आना है हमें। अब देखिए इसमें से ये धागा जो है हमारे पीछे की साइड होना चाहिए। अब इसमें से एक फंदा निकालूंगी, ध्यान से देखिए। देखिए एक फंदा बनाया। अभी ये फंदा जो है इसको थोड़ा लूज रखेंगे, क्योंकि लूज रखेंगे तभी हमारे डिजाइन अच्छा बनेगा। एक फंदा हम निकाले तो एक फंदा बीन लूंगी इसमें, जो 5 फंदा था, 1 2 3 4 5, 5 में से एक फंदा बीन लूंगी। सीधा बीनना है। देखिए एक फंदा बीन लिया, एक फंदा निकाले तो एक फंदा बीना। अब देखिए इसके ऊपर, अब ये फंदा इधर आ गया, अब इसके ऊपर से लेना है। 1 2 3 4, ये चौथा वाला है। अब इसमें से बनाऊंगी। देखिए एक फंदा बनाया तो अब फिर से एक फंदा बीन लूंगी। 1 2 3 4, 4 फंदा है तो एक फंदा बीन लूंगी। अब 3 फंदा रहेगा। ये देखिए अब फिर से देखिए 1 2 3, अब ये तीसरा वाला में से उठाना है। अब तीसरा वाला से एक फंदा उठाया तो एक फंदा फिर से बीन लेना है। एक फंदा आपको उठाना है और एक फंदा बीनना है। तो देखिए अब फिर से देखिए ये इसमें से निकालेंगे। ये जो 5 फंदा हमने रखा है, 5 में से 5 फंदे हमें बीनना है। देखिए इसको भी बीन दिया। अब ये देखिए लास्ट एक है, ये इसमें छोटा सा बनेगा। इसको भी देखिए इसके बीच में से नहीं लेना, देखिए इसके बीच में से नहीं बीनना, इसका साइड में से बीनना है।
इसके साइड में से एक फंदा बीना निकाले हैं, अब इसको भी बीन दूंगी। ये देखिए ये 5 फंदे की डिजाइन है। तो हमारे 5 फंदा तो 10 फंदा हो गया। कितना, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 फंदा हो गया। अब इसी 5 फंदे को आपको आगे रिपीट करना है। तो देखिए फिर से हम काउंट करके लेंगे, 1 2 3 4 5। तो अब हमें इसमें बनेगा डिजाइन। देखिए ये जो 5 फंदा दिख रहा है इसमें बनेगा। तो इसमें काउंट करके फिर से लेना है, 1 2 3 3 4 5। तो हमें यहां से निकालना है। एक फंदा निकाल लिया, अब एक फंदा बीन लेना है। जैसे हमने इसमें बनाया वैसे ही बनाना है इसको। एक फंदा बीन लिया, अब देखिए इसके ऊपर 1 2 3 4, ये चौथा वाले में से एक फंदा निकालेंगे। ये देखिए एक फंदा चौथा वाले में से निकाले, अब एक फंदा बीन लेना है। देखिए 1 2 3, अब 1 2 3, तीसरा वाले में से निकाले, एक फंदा बीना। अब ये देखिए दूसरा वाले में से बनाया, एक फंदा बीना। अब ये देखिए फर्स्ट वाले में से बनाया, अब इस फंदे को भी बीन दिया। तो आपको इसी तरह से 5 रो कंप्लीट करना है फ्रेंड्स। इसको भी बीन दिया, ये देखिए 5 फंदे को 10 फंदा बना दिया। अब फिर से इसी को बार बार रिपीट करना है। देखिए फिर से 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5। अब 5 फंदे को बराबर नीचे आना है, 1 2 3 4 5। अब यहाँ से फंदा बनाना है। देखिए एक फंदा निकाले, अब इसको बीन दिया। अब फिर से देखिए 1 2 3, 1 2 3 4। अब इसके बराबर देखिए एक फंदा बीना। इसी तरह से आपको जितना फंदा लेना है ले लीजिए, 5 5 प्लस करके, और इसी तरह से आप बीनते जाइएगा।
5 फंदा बीनना है और 5 फंदे निकालने भी है इसी में से। अब फिर से देखिए 5 फंदा काउंट करके लेना है, 1 2 3 4 ये 5। अब 5 फंदा लेने के बाद अब 5 फंदा नीचे आना है, 1 2 3 4 5। एक फंदा निकाले, एक फंदा बीना। अब इसके ऊपर से फिर से देखिए एक फंदा निकाला, एक फंदा बीना, एक फंदा निकाला, एक फंदा बीना। ये लास्ट वाला इसको भी बीना। देखिए तो हमारे 5 फंदे को 10 फंदा बना दिए। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5। अब इसके बराबर नीचे आना है, 1 2 3 4 5। पूरी सिलाई आपको ऐसे ही बनाना है। लास्ट वाले को भी ऐसे बीन लिया। अब ये देखिए एक फंदा मेरा ज्यादा है, ये फंदे को सीधा बीन दिया। तो देखिए हमारे रो 5 कंप्लीट हो गया। अब डिजाइन भी हमारे दिखने लगी है। अब रो 6 उल्टा साइड, ये 6 रो की डिजाइन है फ्रेंड्स। अब देखिए एक फंदा मेरा एक्स्ट्रा था, एक्स्ट्रा फंदा मैंने बीन लिया। अब ध्यान से देखिए, एक हमारे बिना हुआ फंदा और ये भी ये है निकाला हुआ फंदा। तो पहले हमें बिना हुआ फंदा लेना है, बाद में एक निकाला हुआ फंदा लेना है और लेके ये दो फंदा एक साथ लेना। देखिए ये जो दो फंदा दिख रहे हैं, ये जो दो फंदा हमारे दिख रहे हैं, एक बिना हुआ फंदा एक निकाला हुआ फंदा, ये दो फंदा एक साथ लेना है। देखिए पहले लिया बिना हुआ फंदा, बाद में लिया निकाला हुआ फंदा। ये देखिए अभी दो फंदा एक साथ लेना है और ये बिन देना है, दो फंदा एक साथ बीना। अब फिर से देखिए एक हमारे बिना हुआ फंदा है, ये फंदा बिना हुआ, ये फंदा निकाला हुआ, तो पहले हमें बिना हुआ फंदा उठाना है, बाद में निकाला हुआ फंदा उठाना है। दो फंदा एक साथ बीना। अब फिर से देखिए ये हमारे निकाला हुआ फंदा है ये, और एक ये बीना हुआ फंदा है। देखिए ये बीना हुआ फंदा और ये निकाला हुआ फंदा, तो ये दो फंदा एक साथ लेना, एक ये दो, दो फंदा एक साथ बीनना है। फिर से देखिए ये बीना हुआ फंदा है और ये निकाला हुआ फंदा है, तो ये दो फंदा एक, ये दो, दो फंदा एक साथ बीना। फिर से देखिए ये बीना हुआ है और एक निकाला हुआ है, ये दो फंदा एक साथ बीना। तो आपको उल्टा साइड में 6 रो ऐसे ही बीनना है। देखिए ये बीना हुआ और ये निकाला हुआ फंदा, पूरा सिलाई आपको इसी तरह से कंप्लीट करना है। एक, ये दो, दो फंदा बीनना है, एक, ये दो, दो दो फंदा उल्टा साइड से बीनना है, एक, ये दो। पहले आपको बिना हुआ फंदा उठाना है, बाद में ये देखिए ये निकाला हुआ फंदा है, इसको उठाना है। एक, ये दो, एक, ये दो, एक, दो, एक, दो, एक, ये दो। इसी तरह से आपको ये सिलाई कंप्लीट करना है। एक, ये दो, एक, ये दो, एक, दो, एक, दो, एक, दो, एक, ये दो, एक, ये दो। इसी तरह से रो 6 आपको कंप्लीट करना है। देखिए हमारे 6 रो बनके कंप्लीट हो गया। एक, ये दो, ये लास्ट का एक फंदा है वाइट से बिना हुआ, इसको वाइट से ही बीन दिया। तो देखिए हमारे 6 रो कंप्लीट हो गया। अब रो यही 6 रो का डिजाइन है, हमें बार बार रिपीट करना है। अब फिर से देखिए यही 6 रो आगे हमें 4 रो पहले बना लेना है ऑरेंज से, उसके बाद आपको बनाना है ये डिजाइन। फिर से आपको 4 रो प्लेन बना लेना है, सीधा की साइड से सीधा और उल्टा की साइड से उल्टा। तो मैं 4 सिलाई और बना के फिर आपको आगे की डिजाइन बताती हूँ।
ये बहुत ही इजी है फ्रेंड्स, इसको आसानी से हर कोई बना सकती है। आपको फिर से 4 सिलाई बना लेना है, उसके बाद आपका डिजाइन डलेगा। तो देखिए मैंने इसमें 4 सिलाई और बना लिया, सीधा की तरफ से सीधा, उल्टा की तरफ से उल्टा, जैसा ही इसमें बनाया था वैसा ही बनाया। तो आप इसमें ध्यान से देखिए, ये डिजाइन जो मेरा यहाँ बना है, अब ये डिजाइन हमारे इसका बीच में बनेगा। तो ध्यान से देखिएगा बीच में कैसे बनेगा। 4 सिलाई मैंने ऑरेंज से बीन लिया, अब हमारे व्हाइट से बिनेगा 4 सिलाई 2 सिलाई। तो देखिए ये पहला हमारे स्टिच वाला फंदा था, तो मैंने स्टिच वाला फंदा को बीन लिया। अब ये यहाँ से हमारे देखिए 5 फंदे की डिजाइन था, 1 2 3 4 5, यहाँ तक मेरा एक डिजाइन था। अब ये डिजाइन हमारे इसके बीच में बनेगा। तो ध्यान से देखिएगा कैसे बनेगा, 1 2 3, तो मैं 3 फंदा इसमें और बीन लूंगी। तो देखिए 1 2 ये 3, 3 फंदा मैंने बीन लिया, एक फंदा स्टिच वाला है और ये 3 फंदा और बीन लिया। तो यहाँ से हमारे अब डिजाइन देखिए शुरू हो जाएगा। डिजाइन हमारे अब यहाँ से शुरू बनेगा। तो देखिए यहाँ से अब हमारे 5 फंदा काउंट करके लेना है। तो 1 2 3 4 5, तो 5 फंदा हमारे यहाँ आ रहा है। देखिए 5 फंदा इधर आ रहा है, तो इधर से अब हमारे डिजाइन शुरू हो जाएगा। 5 फंदे, अब 4 फंदे हमारे क्या करना है, नीचे जाना है। 5 फंदे, 1 2 3 4 5, तो यहाँ तक हमारे 5 फंदा आ रहा है। तो देखिए अब यहाँ से बनाएंगे, एक जैसे इसमें बनाया वैसे ही इसमें भी बनेगा फ्रेंड्स। एक फंदा निकाले तो अब एक फंदा इसमें बीन लेना है। देखिए एक फंदा बीना, अब फिर से देखिए 1 2 3 4, इसका बराबर है 1 2 3 4। अब यहाँ से हमारे फंदा बनाएंगे। देखिए अब एक फंदा फिर से बीन लेना है, एक फंदा बीना, अब देखिए फिर से हमें इसे ही काउंट करके लेना, जैसे इसमें बीना वैसे ही बीनना है। अब देखिए 1 2 3 4 5, ये 5 फंदा बीन के लेना है। अब 5 फंदे नीचे आना है हमें। 1 2 3 4 5, एक फंदा निकाले, एक फंदा बीन लेना है। 1 2 3 4, 1 2 3 4। अब चौथा वाले में से निकालना है। एक फंदा बीना, देखिए 5 फंदे को बीन लेना है और 5 फंदा निकालना है, तो हमारे 10 फंदा हो जाएगा। ये देखिए 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब फिर से 1 2 3 4 5, अब 5 फंदा काउंट करके लेना है। 1 2 3 4 5। अब 5 फंदे की साइड में देखिए 1 2 3 4 5, एक फंदा निकाले, एक फंदा बीना, एक फंदा निकाला, एक फंदा बीना, एक फंदा निकाला, एक फंदा बीना। ये सिलाई आपको इसी तरह से कंप्लीट करना है। देखिए सभी फंदे को ऐसे ही बीनना है फ्रेंड्स। तो देखिए इसको भी बीन लिया। अब लास्ट का 3 फंदा बचा हुआ है, 3 को सीधा बीन देना है। 3 फंदा सीधा बीन दिया। अब उल्टा साइड से आपको वही करना है। 3 फंदा हमारा सीधा बुना हुआ है तो 3 फंदा पहले बीन लूंगी। 1 2 3, 3 फंदा बुन लिया। अब उसके बाद देखिए एक बीना हुआ फंदा और एक निकाला हुआ फंदा, एक ये बीना हुआ है और ये निकाला हुआ है, तो 2 फंदा को एक साथ बीनना है। 2 फंदा एक साथ बीना, ये फंदा और ये फंदा, 2 फंदा एक साथ बीना, जैसे उसमें बीना वैसे ही बीनना है। 2 2 फंदा एक साथ बीन लेना है।
ये देखिए इसी तरह से इसको बीन लेना है। ये बहुत ही इजी है फ्रेंड्स। और यही 12 रो की डिजाइन है। इसी 12 रो को आगे आपको बार बार रिपीट करना है। आशा करती हूँ डिजाइन आपको समझ में आ गया। और प्लीज़ फ्रेंड डिजाइन अच्छे लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसे बनी है। और स्क्रीन पर देखिए मेरा और अच्छे से इसमें डिजाइन है, एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, आपको अच्छा लगे तो बनाइएगा। ये देखिए अब इसी पहले जैसे हमने बनाया था इसमें वैसे ही बनाना है। अब फिर से आपको 4 सिलाई आगे बना के फिर आप ये डिजाइन रिपीट कीजिए। अब देखिए ये हमारे वाइट कलर से 2 सिलाई हो गई। अब फिर से ऑरेंज से 4 सिलाई आपको बना लेना है। उसके बाद आपको ये डिजाइन बनाना है। देखिए कितनी सुंदर डिजाइन है। प्लीज आप जरूर एक बार ये डिजाइन को ट्राई कीजिए। और स्क्रीन पर देखिए और भी डिजाइन है, देख लीजिए, क्या पता आपको पसंद आ जाए। इसमें फिर से आपको 4 सिलाई और बना लेना है। फिर उसके बाद सीधा की साइड से सीधा, उल्टा की साइड से उल्टा बना के फिर आप ये डिजाइन शुरू कीजिए।